आज मैं बनाऊंगी मूंगफली की gajjak यानी कि चिक्की। घर पे आप इसे आसानी से बना सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। पर कुछ बातों का ध्यान रखना है जो कि इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो एंड तक बने रहें मेरे साथ। सबसे पहले हम मूंगफली रोस्ट करेंगे। तो एक पैन ले लेंगे और उसमें ऐड करेंगे एक कप मूंगफली और इसे रोस्ट करेंगे। मार्केट में आप जाएंगे तो आपको बहुत तरीके की मूंगफली की वैरायटी मिल जाएगी। मूंगफली की gajjak बनाने के लिए आपको जो वैरायटी लेनी है वो मैं बता रही हूँ। थोड़ी सी पतली और लंबी। मोटी होने पर क्या होगा, वो अच्छे से रोस्ट नहीं हो पाएगी और आपकी जो चिक्की है वो करारी नहीं बनेगी, crispy नहीं बनेगी। इसे रोस्ट करेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। जितना ज़्यादा अच्छा क्रंच चाहिए उतनी ही लो फ्लेम पर इसे रोस्ट करें गोल्डन क्रिस्प होने तक। कम से कम चार से पाँच मिनट आपको लगेंगे इसे रोस्ट करने में। आप देख सकते हैं थोड़ा सा धुआं उठना शुरू हो गया है, ये रोस्ट अच्छे से हो चुकी है। कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है, गोल्डन ब्राउन सा हो गया है। तो अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे। एक प्लेट में एक कपड़ा बिछा के उसमें से ये सारी मूंगफली डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे ठंडा होने देंगे। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। ठंडी होने के बाद इसे कपड़े की मदद से छील लेंगे। दोनों साइड से कपड़े को फोल्ड करके या फिर एक एक करके आप छील सकते हैं। कपड़े में मसलने की वजह से मूंगफली जल्दी छिलेगी, आपका टाइम बच जाएगा। अब ये जो छिलके हैं हमें इसे सेपरेट करना है मूंगफली में से, तो उसके लिए क्या करेंगे, ऐसा स्ट्रेनर होगा घर पे आपके, उसमें ये मूंगफली लेंगे थोड़ी-थोड़ी करके और उसे ऐसे छान लेंगे। मूंगफली को छीलने के बाद, छिलकों से अलग करने के बाद एक प्लेट में डाल देंगे और एक कटोरी की मदद से उसको हल्के हाथ से तोड़ेंगे ताकि कोई भी साबुत मूंगफली ना बचे, सारी आधी आधी हो जाए। मूंगफली की gajjak जो है बहुत जल्दी जम जाती है, तो इसके लिए एक काम कर लेंगे ताकि हमें आसानी हो जाए। एक पॉलीथीन पे या फिर जिस प्लेट में आपको जमानी है उसे घी की मदद से ग्रीस कर लेंगे। मैंने यहाँ पे दो पॉलीथीन तैयार किए हैं, मैं आगे बताऊंगी इसका क्या काम है। एक बेलन को भी हम घी से ग्रीस कर लेंगे। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए और बिल्कुल बाज़ार जैसी gajjak चिक्की आपकी घर पे तैयार हो जाएगी। अब एक पैन लेंगे, फ्लेम को लो ही रखना है। इसमें डालेंगे एक कप गुड़। गुड़ को अच्छे से ग्रेट कर लीजिए या क्रश कर लीजिए। इसकी वजह से क्या होगा ना, गुड़ आसानी से पिघल जाएगा, कोई भी लम्स नहीं रहेंगे। थोड़ा सा पानी में डाल रही हूँ इसमें एक टेबल स्पून के करीब, ताकि ये गुड़ आसानी से मेल्ट हो जाए और हमें कम टाइम लगे चिक्की बनाने में।
फ्लेम को लो ही रखना है क्योंकि गुड़ बहुत जल्दी पक जाता है। इसको लो फ्लेम पर मिक्स करते रहेंगे, स्टर करते रहेंगे। चिक्की का कलर जो है वो इस बात पे डिपेंड करता है कि आपने गुड़ कौन से कलर का लिया है। अगर आप लाइट कलर का लेंगे तो ऑफ कोर्स लाइट बनेगा, डार्क कलर का लेंगे तो डार्क बनेगा। पर अगर आप लाइट गुड़ को भी डार्क करना चाहते हैं तो थोड़ा सा फूड कलर डाल सकते हैं, एक दो ड्रॉप। मैं यहाँ पे स्किप कर रही हूँ। दो तीन मिनट बाद कंटिन्यूसली स्टर करने के मैं एक बार ही चेक कर लेती हूँ कि गुड़ रेडी है नहीं gajak के लिए। इसे चेक करने के लिए एक बाउल में ठंडा पानी लीजिए और उसमें डालिए एक दो ड्रॉप मेल्टेड गुड़ और एक दो सेकेंड बाद इसे इकट्ठा करें और देखिए ये सॉफ्ट है अभी भी, तो ये तैयार नहीं हुआ है अभी जैसा हमें चाहिए, वो टॉफ़ी की तरह टूटने वाला तो अभी रेडी नहीं है। लो फ्लेम पर कंटिन्यूसली स्टर करते रहिए। इस टाइम पे मैं डाल रही हूँ आधा टीस्पून के करीब देसी घी, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और जो शाइन चाहिए होती है चिक्की में वो प्रॉपर तरीके से आएगी। स्टर करते रहेंगे। तीन चार मिनट हो चुके हैं मुझे स्टर करते हुए। हल्का सा लाइट ब्राउन कलर हो चुका है और बबल्स भी आने शुरू हो गए हैं। एक बार फिर चेक कर लेते हैं। अब इकट्ठा करके देखेंगे। देखिए बिल्कुल टॉफ़ी की तरह टूट रहा है ये, तो रेडी है हमारा गुड़। इस टाइम पे हम ऐड कर देंगे जो रोस्टेड मूंगफली है और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। फ्लेम ऑफ कर देंगे। दोनों इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स हो जाएं तो बिना किसी देरी के जो हमने पॉलीथीन रेडी की थी ये सारा मिक्सचर उस पर डालेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था ये बहुत जल्दी जम जाती है, तो ये स्टेप थोड़ा क्विक करना पड़ेगा आपको। सारा मिक्सचर ऐड करने के बाद स्पैचुला की मदद से या फिर एक स्पून ले लीजिए, उस पर पीछे घी से ग्रीस करके उसे यूज़ करेंगे तो अच्छे से ये स्प्रेड हो जाएगा। जैसी शेप आप चाहते हैं वैसे आप इसे स्प्रेड कर दीजिए। मार्केट में तो आपको गोल टाइप की चिक्की मिलती है, तो मैं उसी स्टाइल में इसे शेप दे रही हूँ। इसकी जो मोटाई है सारी जगह से इक्वल हो जाए उसके लिए एक पॉलीथिन मैं रख रही हूँ और बेलन की मदद से उसे इक्वली स्प्रेड कर रही हूँ। जहाँ से भी आपको मोटा लगे उसे इक्वल कर दीजिए। पॉलीथिन हटा देंगे। ठंडी होने के बाद ये बिल्कुल कड़क हो जाएगी। उससे पहले हमें जिस शेप में इसे काटना है उसके लिए मार्क्स लगा देंगे नाइफ़ की मदद से। है ना आसान सी रेसिपी? तो घर पे बनाएं ये स्वादिष्ट और मज़ेदार, दिमाग को तेज़ करने वाली, ठंड से बचाने वाली gajak. मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कैसी लगी आपको ये रेसिपी। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया टेस्टी डिलिशियस मौसम के साथ बनने वाली recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.